राजु नमस्ते प्राज़ नहीं बढ़ सकता हूं मैंने उसको एक स्ट्रेंथ की तरह यूज किया और मैंने हमेशा पॉजिटीव में लिया और मैं कुशिस किया कि मैं अच्छे जगा अच्छे पोष्ट पे जाओं और इसके लिए मैंने 10 से 12 घंटे मैंनत किये और मैं अभी जुनियर इंजिनियर पे हूँ और मैं अभी रूपना नहीं चाहता हूँ मैं आगे और बरना चाहता हूँ इसके लिए मैं और रेड़ी UPSC की तैयारी करूँगा और मैं नेशन को कुछ दे सबुता किये और जब मैं इस्टर डेलवे जॉइन किये तो यहां के स्टाफ यहां के मेरे रिस्पेक्टेड सीनियर और मेरे बैचलर काफी मुझे सायोग किये और मुझे कभी भी यह एसास नहीं होने दिया कि मैं अपने फैमिली से बाहर हूँ जस्ट लाइक ए फैमिली तो थैंक्स टू इस्टर डेलवे और मैंने मेकनिकल इंजिनियरिंग में डिप्लोमा किया हूँ और मैं गवर्मेंट पॉलिटिंग दर हूंगा था राजु जी आपके बातों में इतना कॉन्फिडेंस है और इतना जजबा दिख रहा है कि मुझे बड़ा आपको सुन करके अच्छा लग रहा था और थैंक्स आप रोना धोना छोड़ करके कभी अब दिव्यांग हूं यह हूं लेकिन आपने उसी को अपने शक्ति बना दी अचा बताईए जूनियर इंजिनियर की नोकरी प्राप्त कैसे हुई आपको जी आररवी जेए का वैकेंसी आया था जिसमें मैंने आररवी कुलकता चूज किया था और मैंने फॉर्म बारा इसके वाद इसका दो स्टेज में एक्जाम होती है केंप्यूटर मुझे इंपैनेल किया गया और इंपैनेल होने के बाद मुझे आप ही के हाथो मुझे रोजगार में लेके थूरू एपॉर्मेंट लेटर मिला और मैं बहुत खूस हूँ कि मुझे आज आपसे बात करने की मौका भी मिल चुगा है अच्छा राजू जी प्रारम मौडूल का अनुभव कैसा रहा आपका जी इस पे मैंने आठ कोर्सेस किये हैं जिसमें से मुझे सबसे बढ़ियां कोड अफ कंडक्ट फॉर गवर्मेंट इंप्लॉई एंड एश्ट्रेस मैनेजमेंट अच्छा लगा क्योंकि कोड अफ बीच में एक मुझे बॉंड की तरह काम करना पड़ेगा तो इसलिए मेरे उपर बहुत सारे परिसानियां आएंगी तो मैं मुझे ये कोड एश्ट्रेस मैनेजमेंट में मुझे इसमें बहुत साहिता की है आजा राजू आप अभी बता रहे हैं आप एक्जाम भी देना च चाहते हैं आप ये नोकरी भी करेंगे और एक्जाम की तेहरी करेंगे मैं करूंगा जो मुझे जॉब ड्यूटी करने के बाद जो मेरे पास टाइम बचेगा तो मैं उससे 6-7 गहंटे निकालूंगा और मैं सेल्फ स्टडी करूंगा और चाहूंगा कि मैं आगे बढ़ू क क्योंकि मेरा औरेडी 3-4 एक्जाम मैंने क्लियर कर चुका हूं तो मुझे मेरा बेसिक क्लियर है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है मुझे तो बताया गए आप तो आपको शादी में बीजी होने वाले हो और परवरी में साधी है मुझे कोई दिकत नहीं होगी क्योंकि एक पत्नी आ जाएगी तो मुझे अच्छा होगा कि मेरा जो कुछ है इस्ट्रेस होगा वह कम होगा और जहाँ तक बात है तो साथी के बार कोई परेशानिय नहीं आती है वो एक तरह से फिलिंग समय कुछ अलगी होती है परेशानिय नहीं आती है जिम्हेवार यह नियारे आती है पर दिसक राजसे की बाते सुनकर करके और आपका जो उमंग है नयानया करने का जो इरादा है और व्यक्तिगत्स शरीर की कुछ तकलीब है उसको आप बिल्कुल ही परवा न करते हुस पर विजय हांसिल करते हुए आगे बढ़ रहे हैं मेरी आपको बहुत-बहुत शुब कामनाएं हैं धन्यवाद हैंगी जरव